बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा छः में गणित विषय में अपनी संख्याओं की जानकारी, सन्निकट मान अप्रॉक्सीमेट वैल्यू भाग अट्ठारह, कक्षा सात में हिंदी विषय में हिमालय की बेटियाँ, भाषा की बात, व कक्षा आठ में अंग्रेजी विषय में बुक हनी ड्यू से the glimpses of the past, working with the text, भाग नौ।
प्यारे बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा छः की गणित और इसमें हमने अपना पहला अध्याय अपनी संख्याओं की जानकारी को पढ़ना प्रारंभ कर दिया है और इसमें हम आज पढ़ने वाले हैं सन्निकट मान, जिसको अप्रॉक्सीमेट वैल्यू भी कहते हैं। बच्चों, आपको जानकर हैरानी होगी कि हम इस सन्निकट मान, जिसको अप्रॉक्सीमेट वैल्यू भी कहते हैं, दैनिक जीवन में बहुतायत रूप से काम में लेते हैं, बहुत ज़्यादा। आप सोच रहे होंगे कि हमने तो ये शब्द ही बहुत कम सुना है या पहली बार सुना है, तो अप्रॉक्सीमेट तो सुना होगा ना, और साथ साथ नहीं तो लगभग या अंदाज़ा लगाना, इस तरह के शब्द तो सुने होंगे ना। देखिए, जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ कि मान लीजिए आपके घर में कोई बहुत बड़ा उत्सव होने वाला है, मान लीजिए शादी है, घर में शादी होने वाली है, और हलवाई आकर के आपके पिताजी से पूछता है कि कितने मेहमानों का खाना बनेगा, तो ऐसे में आपके पिताजी ने बोल दिया 500 लोगों का। तो क्या उनको कंफर्म पता है कि 500 लोग ही आएंगे? नहीं ना, हो सकता है वो संख्या थोड़ी सी ज़्यादा हो जाए और थोड़ी सी कम हो जाए, 480 से लेकर के सवा पाँच सौ के बीच में भी होगी, तो हम क्या कह देते हैं 500। तो यहाँ हमने क्या किया, यहाँ हमने अंदाज़ा लगाया, और ये अंदाज़ा लगाना क्या है, सन्निकट मान। एक और उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए आप बाज़ार में अपने छोटे भाई के लिए शर्ट लेने गए हैं, ठीक है, और दुकानदार आपसे पूछता है कितने साल की उम्र के बच्चे के लिए आपको शर्ट दिखाई जाए, और आप उसे बताते हैं 10 वर्ष। तो ये 10 वर्ष क्या वास्तव में उसी दिन आपके भाई का जन्मदिन है? ऐसा तो नहीं है ना। हो सकता है कि वो 10 वर्ष कुछ माह का हो या कुछ दिन का हो, और हो सकता है वो 9 वर्ष कुछ माह कुछ दिन का हो, आगे पीछे हो सकता है ना। तो ऐसे में जो आपने 10 बताया है वो क्या किया है, वो आपने सन्निकट मान बताया है, अप्रॉक्सीमेट वैल्यू बताई है, लगभग मान बताया है, ठीक है ना। और इससे हुआ क्या, उससे हुआ ये कि जैसे दुकानदार को अंदाज़ा लगाने में सुविधा होगी कि किस तरह के किस माप के कपड़े दिखाने, ऐसे ही हलवाई को अंदाज़ा हो गया कि कितनी मात्रा में खाना बनेगा। आ रही है बात समझ? तो सन्निकट मान देखा हमारे दैनिक जीवन में कितना काम आता है, और आज हम उसी को पढ़ने वाले हैं। और इसको हम जब समझ लेंगे और हमें पता चलेगा इससे गणनाएं करना कितना सरल है, तो आपको लगेगा वास्तव में सन्निकट मान के हमारे दैनिक जीवन में बहुत महत्ता है। तो शुरू करते हैं सन्निकट मान। हो सकता है बच्चों थोड़ा सा ये वीडियो लंबा हो जाए, क्यों? क्योंकि ये दैनिक जीवन में काम आने वाला है और हमें इसे अच्छे से समझना है, और अच्छे समझने में थोड़ा टाइम तो लगता है ना। और एक बात बता दूं, जब ये वीडियो ख़त्म होने वाला होगा तो हम एक इस पूरे को जो हमने इतना पढ़ा होगा उसको एक छोटे से सूत्र में बदल देंगे और फिर हमारे लिए गणना करना और सरल हो जाएगा। तो बने रहिए, ध्यान से देखिए। देखिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी परिभाषा की, सन्निकटन मान। हमने वैसे तो चर्चा कर ली और हमें समझ में भी आ गया है कि सन्निकट मान क्या होता है, लेकिन एक बार इसको परिभाषा को पढ़ लेते हैं। किसी संख्या के आसपास की कोई सरल संख्या, ये सरल सरल संख्या, मेन बात तो है सरल संख्या। जैसे हमने सरल संख्या क्या बताई थी, 510 वर्ष बताई थी ना, क्योंकि हम चार सौ छियासी बताते या 9 वर्ष 6 माह बताते, 9 वर्ष 8 दिन, तो मुश्किल सा हो जाता ना। तो ऐसे में किसी मात्रा का अनुमान लगाने के लिए, अभी बात हुई थी ना, अनुमान लगाने के लिए सुविधा होती है, के लिए काम में लेते हैं, तो हम इस प्रक्रिया को सन्निकट या निकटतम मान निकालना कहते हैं, ठीक है ना, निकालना करते हैं, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम सन्निकट मान कैसे निकाला जाता है। शुरुआत करेंगे हम दहाई तक आकलन से, ठीक है। देखिए, सन्निकटन द्वारा निकटतम दहाई तक आकलन, हम कहाँ तक आकलन कर रहे हैं, दहाई तक का। याद कीजिएगा, हमने जब पूर्व में स्थानीय मान की बात की थी तो ये होता है इकाई, और ये दहाई, ये सैकड़ा और ये हजार। और यहाँ पर दहाई कौन से स्थान पर है, हमारे दाएं हाथ से दूसरे स्थान पर, ध्यान दीजिएगा। और वैसे भी हम संख्याएं दाएं हाथ से लिखना शुरू करते हैं ना इसमें, ठीक है। तो हम दहाई तक के मान का आकलन करना सीख रहे हैं शुरुआत में, फिर हम सैकड़े का करेंगे और फिर हजार तक का, और आपके कोर्स में यहीं तक है, ठीक है। तो ध्यान दीजिए दहाई तक का आकलन के लिए जब भी दहाई की बात होगी, दहाई आपको ध्यान है 10 से गुणा भी करते थे हम, तो इसमें भी हम 10 के गुणांक ही ढूंढेंगे। देखिए दहाई के निकटतम मान के लिए संख्या के निकट वाली 10 के गुणांक की संख्या, ये इंपॉर्टेंट बात है, 10 के गुणांक की संख्या देखेंगे, ठीक है। अब आप सोचोगे 10 के गुणांक की संख्या, बिल्कुल मैं बताती हूँ आपको। जैसे मान लीजिए हमारे पास संख्या है 36, ठीक है, दो अंकों की संख्या ना, और इसमें दहाई तक आंकलन निकालना है, ठीक है। दो अंकों की संख्या ले ली और इसमें भी हमें दहाई यानी कि जहाँ पे 3 पड़ा हुआ है इसके निकटतम हमें आकलन निकालना है, ठीक है। तो ऐसे में हम क्या करेंगे, हम 36 को देखेंगे इसके निकट वाले 10 के गुणांक। अब 10 के गुणांक क्या होते हैं, अगर आप ये भी भूल रहे हो तो मैं बता दूं, 10 के गुणांक मीन्स 10 का गुणा कर दें, 10, 20, 30, 40, 50, 60 और ऐसे ही 100 लाख, ये सब में क्या लग रहा है, जीरो लग रहा है ना, तो ये 10 के गुणांक है, अर्थात पीछे जीरो होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर पे 10 के गुणांक वाली 36 के 10 के गुणांक किन दो संख्याओं के बीच में आसपास वाली बोल रहा है नहीं, निकट वाली, तो निकट में क्या होता है 30 और 40, ठीक है। आप ध्यान दें, मैंने नीचे संख्या रेखा पर भी बना रखा है, ये रहा हमारा 36, ठीक है। तो सबसे पहला काम हम 10 के गुणांक वाली संख्या ढूंढेंगे। अब आप कुछ समझ रहे होंगे कि अगर हम मान लीजिए सैकड़े तक की बात करें, सैकड़े तक का अगर आकलन करेंगे तो आप अभी से समझ लें इस बात को कि हम किसके गुणांक देखने वाले हैं। बिल्कुल सही, हम देखने वाले हैं 100 के गुणांक, उसके आसपास के ढूंढेंगे, ठीक है। और ऐसे ही अगर हम हजारवें की बात करें तो तो हम उसमें कहाँ तक के गुणांक देखेंगे? संख्या के निकट वाले हज़ार के गुणांक, ठीक है, वो देखेंगे। सबसे पहला काम हम यही करने वाले हैं, ठीक है, समझ में आ रही है ना बात। उसके बाद क्या करना है? उसके बाद तो सब में एक जैसा ही करना है। एक जैसे कैसे करना है? आप देखें यहाँ पर 36 की बात करते हैं तो हम चूंकि निकटतम आकलन करने वाले हैं तो निकटतम आकलन में हम ज़ीरो के गुणांक या ज़ीरो की संख्या वाले अंकों को प्राथमिकता देते हैं। जैसे मान लीजिए 36 है तो 36 बोलना आसान रहेगा या 40 बताना आसान रहेगा, क्योंकि वो निकटतम। ऐसे ही हमने 500 बोला था ना, चार सौ छियासी या चार सौ नवासी की जगह, क्योंकि 500 बताने में थोड़ा सा सरल लगता है और सुविधाजनक होता है। तो ऐसे ही हम 10 के गुणांकों में इसको 10 के गुणांकों में ढूंढ लिया, तो अब हमारा, हमारा टारगेट केवल ये दो होंगे, या तो 30 या फिर 40, बाकी की संख्याओं से कोई मतलब नहीं है। तो आप बताएं 36 किसके निकट है, 30 के निकट है या 40 के निकट है? अगर हम ध्यान से देखें तो 36 से 30 तक जाने के लिए हमें 6 कदम पीछे चलना होगा, और अगर हमें 40 तक जाना है तो हमें 4 कदम आगे चलना होगा। अगर हम माइनस प्लस को छोड़ दें, सिंपल सी बात करें, चलना है तो हमें 4 कदम चलना होगा, 6 कदम चलना होगा। कौन सा आसान रहेगा? बिल्कुल हमारे लिए 4 कदम चलना थोड़ा सरल होगा। तो 36 का सन्निकट मान क्या हुआ? 40। 36 का दहाई तक, ध्यान दीजिएगा दहाई तक की बात हो रही है क्योंकि हमने दहाई के अंक चुने हैं ना, दहाई तक का सनिकटन, देखिए इसको सनिकटन भी बोलते हैं, निकटतम मान भी बोलते हैं और सनिकटन भी बोलते हैं। तो 36 का सनिकटतम मान जो होगा वो क्या होगा? 40। सनिकटन भी कहते हैं और निकटतम मान भी कहते हैं, ठीक है। तो अब बार-बार हमारे लिए संख्या रेखा बनाना तो संभव नहीं ना, हर संख्या के लिए हम संख्या रेखा तो बना नहीं सकते, हम तो सिंपल चर्चा कर लेंगे कितने कदम हमें चलना होगा। देखिए हम कुछ सवालों को लेते हैं और इसे इसको और अच्छे से क्लियर करते हैं। हमने सवाल लिए हैं, ये कुछ चार सवाल लिए हैं, एक, दो, तीन और चार। सबसे पहले बात करते हैं उनचालीस की। तो संख्याओं के निकटतम दहाई तक सन्निकटित कीजिए। हम दहाई, अभी दहाई की बात ही कर रहे हैं। तो देखिए जैसे हमने पूर्व में चर्चा की कि उनचालीस किन दस के गुणांकों के पास है, तो तीस और चालीस। अपनी सुविधा के लिए, ताकि थोड़ा वीडियो छोटा हो जाए या यूं कह लीजिए हम थोड़ा जल्दी कर लें, तो मैंने इन सब मानों को पहले लिख दिया। ऐसे ही चौंसठ, साठ और सत्तर के बीच में, ठीक है ना। तो अब पहले वापस इसी की बात करते हैं, उनचालीस। उनचालीस से चालीस तक जाने के लिए केवल एक कदम और यहाँ पर नौ कदम। अब प्लस माइनस का जिक्र मैं नहीं कर रही हूँ, ठीक है। और अब आप देखिए नौ कदम या एक कदम, निश्चित तौर पे एक कदम सही रहेगा तो चालीस हो जाएगा इसका निकटतम मान। ऐसे ही चौंसठ के लिए चार और छः, कौन सा पास रहेगा?
साठ, ठीक है ना, समझ में आ रहा होगा। अब बात करते हैं 215 की। तो 215 में अपन को तो केवल अपन को सिर्फ और सिर्फ दहाई की बात हो रही है, तो दहाई तक के मान क्या बन रहा है, 15, दहाई और पीछे वाले को मिलेंगे। तो 15 कहाँ तक है, 15 है हमारा 10 और 20 के बीच में। चूंकि 207 में जुड़ा हुआ है तो हम बात करेंगे 210 और 220 की। समझ में आ रहा है ना, 215 किन दहाई के अंकों के बीच में, 210 और 220 के बीच में। अब आप समझ पा रहे होंगे यहाँ तक जाने के लिए 5 और यहाँ तक जाने के लिए भी 5 बिल्कुल बराबर हैं। अब असमंजस की स्थिति हो गई कि अब हमें इसको पंद्रह के पंद्रह को 20 के पास ले जाना है या 10 के पास। तो ऐसे के लिए हम थोड़ा सा विश्राम करते हैं, पहले अगले वाले को हल कर लेते हैं क्योंकि उसको हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। 1450 और 1460, क्योंकि हमारा हमने तो केवल तिरपन को देखा ना, तो तिरपन पचास और साठ के बीच में, और 1400 तो पहले से लगा हुआ है, तो 1450 और 1460। अब ऐसे में आप देख पा रहे हैं तीन और सात, तो कौन पास हुआ, निश्चित तौर पे 1450 हुआ, ठीक है ना। अब बात करते हैं हमारे इस बिंदु की। तो जब भी ऐसा होता है कि बराबर दूरी चलनी पड़ती है या बरा बिल्कुल बीचों बीच होता है, 215 बीचों बीच होगा ना 210 और 220 में, तो हम हमेशा बढ़ी हुई संख्या की तरफ ले जाएंगे, अर्थात अगले 10 के गुणांक तक ले जाएंगे। तो ये बन जाएगा 220, ठीक है, ये बात नोट कर लीजिए। अब हम चलते हैं सैकड़े के आकलन तक। तो सन्निकटन द्वारा निकटतम सैकड़े तक का आकलन, जैसे कि पूर्व में हमने चर्चा की थी, जब हम सैकड़े की बात करेंगे तो 100 के गुणांक देखेंगे। देखिए यहाँ पर पे मैंने संख्या ले ली है 632, ठीक है, और 632 को अब हमें सैकड़े तक देखना ना, 100 के गुणांक, तो छः, छः पे ध्यान रहेगा, और 632 किन 100 के गुणांकों के बीच में है, 600 और 700 के बीच में, ठीक है ना। और संख्या रेखा में हमने सभी अंक लिख दिए। अब आप बताएं 632 जो कि लगभग यहाँ होगा, होगा ना 632, ये 632 600 के पास है या छः सात सौ के पास है? आप देख पा रहे होंगे निश्चित तौर पे ये 600 के पास है। तो 632 का सन्निकटन मान क्या हो जाएगा, 600। आ रहा है ना समझ में? अब ध्यान दें, चूंकि इसकी बात हो रही तो पीछे के दोनों अंक हमारे जीरो हो रहे हैं, सैकड़े की बात हो रही तो सैकड़े के स्थान पर तो कुछ लिखेंगे, लेकिन पीछे के दोनों अंकों पे जीरो लिख देंगे। ऐसे ही अगर बात करते हैं, मान लीजिए मैंने बात की 678 की, ठीक है, तो 678 किसके पास है, 600 के पास है या फिर 700 के पास है? तो आप कहेंगे बिल्कुल 678 किसके पास में है, 700 के पास में है, है ना। आ रहा है ना समझ में आप लोगों को, ठीक है ना, कि जिसके पास है, जहां हमें कम कदम चलना पड़ रहा है वो पास है, ठीक है। अब इस चीज़ को हम कुछ सवालों से और समझ लेते हैं। 841 सौ में स्थान, 800 और 900, एक सौ अड़सठ सौ और 200 के बीच में, ठीक है। अब आप देख पा रहे होंगे, मेरे ख्याल से मुझे अब आपको ज़्यादा डिटेल में बताने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे 41 है और यहाँ पर पे उनसठ। तो कौन सा पास हुआ? निश्चित तौर पे 800 हुआ। ऐसे ही एक सौ अड़सठ, सौ दो सौ में यहाँ तो अड़सठ कदम चलना होगा और यहाँ पर पे बत्तीस कदम। तो कौन सा पास हुआ? दो सौ। कम चलने पड़ रहा है ना। ऐसे यहाँ पर बात करते हैं पाँच हज़ार सात सौ पचास। फिर से मैंने सैकड़े की बात की है तो सात सौ पचास, तो पाँच पाँच तो ऐसा कैसा रहेगा? सात सौ पचास किन सौ के बीच में है? सात सौ और आठ सौ के, परंतु पाँच हज़ार तो साथ में है ना, तो पाँच हज़ार सात सौ और पाँच हज़ार आठ सौ दोनों के बीच में कौन सी संख्या हुई? पाँच हज़ार सात सौ पचास। अब ये भी ठीक बीचों बीच है, यहाँ पे पचास चलना होगा और यहाँ पे भी पचास, लेकिन हम पूर्व में चर्चा कर चुके हैं कि बड़ी संख्या पे जाएगा तो ये बन जाएगा पाँच हज़ार आठ सौ। समझ में आ रहा है ना आप लोगों को? अब बात करते हैं पाँच हज़ार आठ सौ दस की। तो पाँच हज़ार आठ सौ में आप देख रहे हैं आठ सौ दस, पाँच हज़ार आठ सौ, देखिए सैकड़े के स्थान की बात करते हैं, बाकी हमें और पीछे कहीं सोचना नहीं। आठ सौ दस लिखा है तो आठ सौ और नौ सौ के बीच में होगी, क्योंकि पाँच आगे लगा हुआ है हज़ार में, तो पाँच हज़ार आठ सौ और पाँच हज़ार नौ सौ, ये पाँच हज़ार नौ सौ है, ठीक है, गलती से हो गया होगा। अब आप बताएँ कि यहाँ पर पे तो हमें चलना होगा दस कदम और यहाँ पे चलना होगा नब्बे कदम, ठीक है ना। तो ये बन जाएगा, कौन सा पास रहेगा? निश्चित तौर पे पाँच हज़ार आठ सौ, ठीक है। अब अगर आप ध्यान दें तो हमने सैकड़े तक का आकलन कर लिया है। अब यहाँ से हम एक छोटा सा निष्कर्ष निकाल सकते हैं। क्या निष्कर्ष? देखिए पाँच हज़ार सात सौ पचास लिया था तो ये बन रहा है पाँच हज़ार आठ सौ, जो कि पाँच हज़ार आठ सौ से कम था, कम था ना, तो भी हम आगे चले गए। और जब पाँच हज़ार आठ सौ दस जो कि पाँच पाँच हज़ार आठ सौ से ज़्यादा था तो हमने तो भी इसको पाँच हज़ार आठ सौ पहुँचा लिया। यानी कि अगर हम मोटे तौर पे देखें तो पहला हज़ारवें स्थान पे कोई भी अंतर नहीं हुआ है, क्योंकि हम बात करें सैकड़े की, तो सैकड़े के बाद में आता है ना हज़ारवां स्थान, तो ठीक पहले के स्थानीय मानों पे कोई असर नहीं होता है, वो एज इट इज़ रह जाता है। पाँच पाँच दोनों में आ रहा है ना। और अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पे सात था सैकड़े के स्थान पर, यहाँ पर क्या आ गया? आठ, परिवर्तन हो गया। यहाँ पर आठ है और यहाँ पर वापस से आठ आ रहा है, परिवर्तन नहीं हुआ, यानी कि परिवर्तन हुआ भी है और नहीं भी हुआ है। अब आगे चलते हैं, ढाई पर है पाँच, तो पाँच की जगह क्या आ गया? ज़ीरो, परिवर्तन हुआ है। इकाई पे है ज़ीरो, वो तो ज़ीरो का ज़ीरो रह गया। यहाँ पे बात करें ढाई पर है एक, जो कि बन गया ज़ीरो, और यहाँ पे ज़ीरो है वो भी ज़ीरो। तो अगर मोटे तौर पे देखें तो पीछे के सभी अंक स्थानीय मान वाले ज़ीरो हो गए। अर्थात यहाँ से हम एक छोटा सा निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि अगर हमें जिस स्थान में मान तक के आकलन के लिए कहा जाएगा, अगर उससे पहले यानी कि सैकड़े से पहले हज़ार, दस हज़ार, तो उनमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, वो संख्याएँ लिखी जाएंगी। लेकिन उस जिस स्थान की बात हो रही है उसमें परिवर्तन हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, लेकिन उसके बाद वालों पे क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। ये याद रखने वाली बात है ना। और अब बात आती है कि कब आठ हो रहा है, मतलब बढ़ रहा है और कब नहीं बढ़ रहा, उसके लिए हमने एक छोटा सा सूत्र बना दिया और इसी सूत्र की मैं बात कर रही थी। देखिए अब मैंने इसी बात को सारणीबद्ध करने का प्रयास किया है। क्या सारणी बने, निकटतम खाली स्थान तक मान के लिए। तो ऐसे में हमें ये जो खाली स्थान दिख रहा है आपको, ये खाली स्थान अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। यहाँ हमें भरना क्या है, यहाँ हमें वही भरना है जो हमें सवाल में पूछा जाएगा। जैसे अगर मान लीजिए उसने दहाई तक बोला तो हम यहाँ दहाई भर देंगे, ठीक है, और दहाई यहाँ भी भर देंगे और यहाँ पर भी भर देंगे, ठीक है। और अगर उसने सैकड़ा बोला है तो हम इन तीनों रिक्त स्थानों में क्या भरने वाले हैं, सैकड़ा। ऐसे ही हजारवां तीनों स्थानों पर भर देंगे। लेकिन अब चूंकि हमने दहाई भर दिया है तो हम दहाई का ही एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। मान लीजिए संख्या हमारे पास में चार सौ तिरपन और इसमें हमें क्या करना है, निकटतम दहाई तक मान निकालना है। निकटतम दहाई तक मान के लिए हमें आकलन करना है। तो क्या कह रहा है ये सूत्र, कह रहा है दी गई संख्या, जो हमारी दी गई संख्या कौन सी है, चार सौ तिरपन के निकटतम दहाई तक मान से ठीक पूर्व के स्थानीय मान। तो हमारा दहाई, दहाई का मान कौन सा है, ये, इससे ठीक पूर्व, ठीक पूर्व का मतलब इकाई की बात कर रहा है, ठीक है ना। तो उसको देखना, पूर्व के स्थानीय मान को देखना होगा। देखा भाई, कह रहा है तो देख लेते हैं। तो ये कह रहा है कि ये जो क्या आया ये तीन, अब इसके आगे इसने दो शर्तें लगा दी हैं, इसने मतलब हमने चार या चार से कम है तो ये काम करिए, पाँच या पाँच से अधिक है तो ये काम करिए। तो अपना ये जो तीन है ये क्या है, चार या चार से कम है, है ना, ठीक पूर्व का स्थानीय मान चार या चार से कम है। तो हम क्या करेंगे, दहाई के मान में बदलाव की आवश्यकता नहीं है, पूरा पढ़ेंगे ऊपर से, दहाई के मान में बदलाव की आवश्यकता नहीं है। अर्थात वो ये कहना चाह रहा है कि इसका जो निकटतम मान होगा उसके दहाई के मान, ये दहाई का स्थानीय मान था ना पाँच, इसमें कोई भी बदलाव नहीं लाना है, ठीक है। आइए कह रहा है शेष पीछे के, तो शेष पीछा भी एक जगह बच गई ना हमारी, शेष पीछे के स्थानीय मान पर शून्य हो जाएगा, अर्थात ये बन जाएगा 450, ठीक है ना। वैसे भी याद कीजिए चार सौ तिरपन किन दो के बीच में होना था, 450 और 460 के, और आपको समझ में आ रहा होगा ये 450 बन गया, इसके पास पड़ता है ना ये तीन अंक। अब मान लीजिए मैं एक और एक और उदाहरण ले लेती हूँ। मान लीजिए चार सौ अट्ठावन ले लिया मैंने, जानबूझ करके मैंने उन्हीं में थोड़ा सा अंतर कर लिया। अब फिर से दहाई तक आकलन करना है तो दहाई के ठीक पूर्व का मान देखा, जो कि क्या निकल कर आया? आठ। और आठ तो पाँच या पाँच से अधिक है ना, तो यहाँ पर क्या होगा कि दहाई का मान प्लस एक हो जाएगा। तो दहाई का मान सैकड़े में कुछ परिवर्तन नहीं होना, सैकड़ा तो ऐसा कैसा रहेगा, लेकिन दहाई के मान में प्लस एक कर देंगे तो पाँच में एक जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? छः। और शेष पीछे के सभी स्थानीय मान पर क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा। ठीक है, तो आप खुद देख पा रहे हैं चार सौ अट्ठावन वापस से चार सौ पचास और 460 के बीच में है। भाई दहाई की बात हो रही है ना, तो हम दहाई में अट्ठावन की बात करें, हमें 400 से कोई लेना देना नहीं है। तो 400 तो लगा हुआ है इसलिए लिख रहे हैं। 450 और 460 के बीच चार सौ अट्ठावन किसके पास है? 460 के पास है। अब इस सूत्र को हम और अच्छे से समझने के लिए सीधा हजारवें के स्थानीय मान की बात करते हैं और उस पर इस सूत्र की चर्चा भी कर लेंगे। ठीक है, नहीं तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो चलिए हम हजारवें के स्थानीय मान की बात इसी सूत्र से करते हैं। सनिकटन द्वारा निकटतम हजार तक आकलन। तो अब हमें क्या करना है, हमें दी गई संख्याओं का हजार तक आकलन करना है, अर्थात हम हजारवें स्थान पर ध्यान देंगे। जैसे अगर इस संख्या की बात करें दो हज़ार पाँच सौ तिहत्तर, इसमें हजारवें स्थान पर कौन है? दो है। तीन हज़ार इक्कीस में हजारवें स्थान पर कौन है? तीन। हमें यहाँ पर पे इसके आधार पर पे इसका क्या करना है? आकलन करना है। ऐसे यहाँ पैंसठ हज़ार चार सौ सैंतीस में हजारवें स्थान पर कौन है? पाँच है। और तीन हज़ार चार सौ निन्यानवे में हजारवें स्थान पर कौन है हमारा? तीन। तो हम क्या करने वाले हैं, हम जिस भी स्थानीय मान की बात हो रही है उसके गुणांक यानी कि हजारवें गुणांक का देखना है कि किन किस हजारवें गुणांकों के निकट है या किन के ये बीच है। तो जैसे हम देख पा रहे हैं दो हज़ार पाँच सौ तिहत्तर जो है दो हज़ार और तीन हज़ार के बीच में, ठीक है ना। ऐसे ही तीन हज़ार इक्कीस तीन हज़ार और चार हज़ार के बीच में, और पैंसठ हज़ार चार सौ सैंतीस पैंसठ हज़ार और छियासठ हज़ार के बीच में, ठीक है ना। हमें क्या करना है, हमें उसी स्थान को देखना है, पीछे के स्थान तो क्या होने वाला है शून्य, क्योंकि हम केवल उसी को आधार बना रहे हैं, ठीक है ना। ऐसे ही तीन हज़ार चार सौ निन्यानवे हज़ार गुणांकों के बीच में किन किन के बीच में होने वाला है, तीन हज़ार और चार हज़ार के बीच में। अब हम क्या करने वाले हैं, हम इनको दोनों तरीके से हल करेंगे। कैसे, घटा करके देखेंगे जैसे पूर्व में किया है कि किसके निकट पहुंच रहा है, और सूत्र से भी करेंगे। तो पहले हम करते हैं सूत्र से बात, जो हमने पूर्व में जिसके बारे में बात की। और इस सूत्र में हमने समझा था कि अगर हमें निकटतम दहाई तक की बात की थी, अब हम हज़ार की बात कर रहे हैं ना, तो हज़ार में क्या करना होगा, निकटतम हज़ार से ठीक पूर्व का स्थानीय मान। और हम जानते हैं हज़ारवें स्थान में ठीक पूर्व का स्थानीय मान क्या होता है, सैकड़े का स्थान अर्थात सौवां स्थान होता है। तो एक एक संख्या के हजारवें स्थान से ठीक पूर्व के स्थानीय मान को देखेंगे और फिर निष्कर्ष लेंगे कि निष्कर्ष में हमें पता चलेगा कि हजारवें स्थान पर परिवर्तन होना है या नहीं होना है। और हमने अच्छे से समझ लिया है कि अगर सैकड़े के स्थान पर चार या चार से कम संख्या है, देखिए चार या चार से कम संख्या है तो बदलाव की आवश्यकता नहीं है। इस पर बदलाव की आवश्यकता नहीं, यहाँ पर हजारवां हो जाएगा, ठीक है ना। तो हजारवें स्थान पर बदलाव की आवश्यकता नहीं होगी, ठीक है। और अगर पाँच या पाँच से अधिक है तो प्लस एक हो जाएगा। कौन सा स्थान? हजारवां स्थान, ठीक है। तो बस ठीक है। अब देखा यहाँ पे दो से ठीक पूर्व कौन है? पाँच है, जो सैकड़े के स्थान पर। और पाँच के लिए तो हमने बात की है ना कि प्लस एक हो जाएगा, अर्थात ये दो क्या बनने वाला है? तीन बनने वाला है। और खाली तीन नहीं, पीछे के स्थानीय मान शून्य हो जाएंगे, तो ये क्या बन जाएगा? तीन हजार, ठीक है। अब चलते हैं अगले सवाल की ओर, जो कि है तीन हज़ार इक्कीस। तो फिर सौवां स्थान देखा, अर्थात ठीक पूर्व का स्थानीय मान देखा, और जो कि है शून्य, और शून्य क्या कहते हैं? चार या चार से कम, कोई बदलाव नहीं होगा। कहाँ नहीं होगा? जहाँ की बात कर रहे हैं, हजारों स्थान पर कोई बदलाव नहीं होगा, अर्थात ये तीन का तीन ही रहने वाला है, और पीछे के स्थानीय मान शून्य होने वाले हैं। तो एक दो तीन सबकी जगह शून्य हो गया, ठीक है। अब चलते हैं पैंसठ हज़ार चार सौ सैंतीस की ओर। इसमें भी हम सैकड़े के स्थान पर देखेंगे, जो कि क्या है? चार, और चार कहता है चार या चार से कम होने पर हजारवें स्थान पर कोई परिवर्तन नहीं होगा, अर्थात पाँच का पाँच रहने वाला है, या यूं कह लीजिए ये पैंसठ रहने वाला है। अब आप सोच रहे होंगे कि पीछे के तो सारे शून्य हो जाने वाले हैं, तो इसको क्यों नहीं किया? तो हम बता रहे हैं, हमने पीछे की बात की, आगे की बात नहीं की। आगे तो संख्या बड़ा करने वाला है ना, तो उसको ही छोटा थोड़ा करेंगे, हम तो पीछे वालों को शून्य करेंगे। निकटतम आकलन तो हम हजारवें का कर रहे हैं, दस हजारवें का थोड़ा ना कर रहे हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना कि पीछे के स्थानीय मान शून्य हो जाएंगे, आगे कोई परिवर्तन नहीं होगा, आगे की संख्या वही रहने वाली। हाँ, परिवर्तन होगा तो इसमें ही होगा, पाँच में हो सकता है कभी छः हो जाए, और हो सकता है पाँच का पाँच ही रहे, या तो एक बढ़ेगा या वही रहने वाला है। अब इसी प्रकार से यहाँ पे देखा सौवें स्थान पर कौन है? चार, परिवर्तन नहीं होगा, अर्थात ये क्या रहने वाला है? ये तीन ही रहने वाला है, और पीछे वाले क्या होने वाले हैं? शून्य होने वाले, अर्थात तीन हजार होने वाला है। अब अब हम इनको, हमने जो पूर्व में जोड़ के घटा करके चेक किया था ना कि कितने कदम चलने होंगे, उससे इसको और चेक कर लेते हैं कि हमने जो चीज़ समझी है वो समझ में आई है या नहीं। तो यहाँ पर हम अगर देखें तो 2000 से 2573 तक चलने के लिए हमें 573 कदम चलना होगा, है ना। और अगर 2573 से 3000 जाना हो तो घटा कर देख लेते हैं। तो 3000 में से हमने क्या किया, 2573 को घटा कर देखा, 10 में से 3 गए 7, और यहाँ 9 में से 7 गए 2, और फिर यहाँ से 9 में से 4, ठीक है, 427। तो ऐसे में हम देख पा रहे हैं 427 कदम कम चलने पड़ रहे हैं। तो ये 2573 किसके निकट है? बिल्कुल 3000 के निकट है, और हमारा उत्तर भी 3000 आ रहा है, जबकि यहाँ पे हमें घटा कर देखना पड़ा और यहाँ हमने बहुत जल्दी निष्कर्ष निकाल लिया था, ठीक है। इसी प्रकार से अगला देख लेते हैं। अगले में 3000 से 3021 तक जाने के लिए हमें 21 कदम चलने होंगे, अर्थात इनके बीच में एक दूरी कितनी की है? 21 की है। तो निकल, और इधर की बात करें तो फिर वही घटा के देख लेते हैं। 4000 में से हमने 3021 को घटाया, ठीक है, तो 10 में से एक गए 9, हासिल की एक लग गई, नौ में से दो गए सात और ये भी आ गया नौ सौ उन्यासी, ठीक है ना? नाइन सेवन नाइन, नौ सौ उन्यासी। और ये भी हमें समझ में आ रहा है कौन सा मान ज़्यादा नज़दीक है? बिल्कुल इक्कीस वाला नज़दीक है, अर्थात तीन हज़ार इक्कीस तीन हज़ार के निकटतम सन्निकट मान है और हमारा उत्तर भी उस सूत्र से इसी प्रकार आ रहा है, ठीक है। अब आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे बारी बारी घटा करके हमें निष्कर्ष निकालना पड़ा, जबकि वहाँ केवल एक अंक देखा पूर्व का और निष्कर्ष निकाल लिया, तो थोड़ा सरल है ना। और ये कितने लंबे होने वाले हैं, संख्या घटा घटाने में ही हमारा बहुत टाइम निकल जाएगा। खैर एक बार तो कर लेते हैं, फिर आगे के लिए नहीं करेंगे, क्योंकि हम सूत्र को एक बार कंफर्म कर लेना कि हमें सूत्र समझ में आ रहा है। यहाँ पे पैंसठ हज़ार चार सौ सैंतीस, तो चार सौ सैंतीस अतिरिक्त चलने होंगे और यहाँ पर पे वही घटा कर देखना होगा, जो काम आप करने वाले हैं, ठीक है। ये काम आप करने वाले हैं कि कितना होने वाला है, परंतु आप कर देंगे तो हम निष्कर्ष कैसे निकालने पड़ेगा, निष्कर्ष तो हमें ही निकालना है ना, तो करना घटाना भी हमें ही पड़ेगा। तो छियासठ हज़ार में से पैंसठ हज़ार चार सौ सैंतीस को घटाया, ठीक है, दस में सात गए तीन और ये गए नौ में से तीन गए छः, पाँच सौ तिरसठ, ठीक है, ये हो गया पाँच सौ तिरसठ। और अब निश्चित तौर पे यहाँ पर कम चलना होगा, तो हम पैंसठ हज़ार के पास सन्निकट मान क्या होने वाला है, पैंसठ हज़ार होने वाला है। और हमने पहले से ही सूत्र को लिख रखा है बिना कोई घटाए बढ़ाए, ठीक है। और अब इसको भी कर लेते हैं, तो यहाँ देख पा रहे हैं तीन हज़ार से यहाँ तक जाने के लिए चार सौ निन्यानवे कदम चलने होंगे और यहाँ पर पे चलने होंगे पाँच सौ एक। तो कौन से कम कदम है? बिल्कुल चार सौ निन्यानवे, चाहे इसे दो कदम ही कम है लेकिन कम तो है ना। तो निश्चित तौर पे तीन हज़ार चार सौ निन्यानवे किसके सन्निकट है? तीन हज़ार के हज़ारवें स्थान तक, याद है ना हज़ारवें स्थान की बात हो रही, तो ये तीन हज़ार आ गया। तो हमने देखा कि गणना करना सिर्फ उस सूत्र से कितना सरल हो गया है ना, जबकि उसमें घटा घटा करके हमें टाइम भी लग रहा है और संशय भी बना हुआ था कि उत्तर पता नहीं घटाने में कहीं गलती ना हो जाए। तो बच्चों बेहतर यही रहेगा कि आप इस सूत्र को अच्छे से नोट कर लें, मनन करें और ध्यान रखिएगा स्थान जब बदलेगा तो तीनों का बदलेगा। उम्मीद है आपको ये सन्निकट मान समझ में आ गया होगा।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा सात में हिंदी विषय में हिमालय की बेटियाँ, भाषा की बात।
आज हम करेंगे भाषा की बात। देखिए शुरू करते हैं। भाषा की बात में हमारा पहला प्रश्न है, अपनी बात कहते हुए लेखक ने अनेक समानताएँ प्रस्तुत की हैं, जैसे हिमालय को पिता बता दिया, नदियों को बेटियाँ बता दिया, सतलुज को बहन बता दिया, इस तरह से समानताएँ बताई हैं। ऐसी तुलना से अर्थ अधिक स्पष्ट एवं सुंदर बन जाता है। उदाहरण के तौर पर देखिए, जैसे पहला है, संभ्रांत महिला की भांति वे प्रतीत होती थी, यानी किसके बारे में कहा गया है? नदियों के बारे में कहा गया है कि वे बहुत ही शांत महिला की तरह दिखती हैं जब वो समतल मैदानों में चली जाती हैं।
माँ और दादी, मौसी और मामी की गोद की तरह उनकी धारा में डुबकियाँ लगाया करता। यानी कि लेखक कहता है कि जब मैं इन नदियों में डुबकियाँ लगाता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं मेरी माँ, दादी, मौसी और मामी की गोद में खेल रहा हूँ। तो इससे इसका अर्थ जो है बहुत ही सुंदर लगता है। अन्य पाठों से ऐसे पाँच तुलनात्मक प्रयोग निकाल कर कक्षा में सुनाइए और उन सुंदर प्रयोगों को कॉपी में भी लिखिए। देखो बच्चों, पाँच जो है वाक्य मैंने यहाँ लिख रखे हैं, आप अपनी कॉपी में उतार लीजिए। मैं पढ़ लेती हूँ। लाल किरण सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने। दूसरा देखो, उन्होंने संदूक खोलकर एक चमकती सी चीज निकाली। तीसरा, सागर की हिलोरों की भांति उसका यह मादक स्वर गली भर के मकानों में उस ओर तक लहराता हुआ पहुँचता और खिलौने वाला आगे बढ़ जाता है। चौथा देखो, इन्हें देखकर तो ऐसा लग रहा है मानो बहुत सी छोटी-छोटी बालूशाही रख दी गई हो। पांचवा, मेरी आँखों के सामने शीत किरणों के समान स्वच्छ शीतल सी धुंधली छाया नाच उठती। इन वाक्यों को बच्चों अपनी कॉपी में उतार लीजिए। अगला प्रश्न देखिए भाषा की बात का। निर्जीव वस्तुओं को मानव संबंधी नाम देने से निर्जीव वस्तुएँ भी मानव जीवित हो उठती हैं। लेखक ने इस पाठ में कई स्थानों पर ऐसे प्रयोग किए हैं, जैसे परंतु इस बार जब मैं हिमालय के कंधे पर चढ़ा तो वे कुछ और रूप में सामने थीं। दूसरा देखो, काका कालेलकर ने नदियों को लोक माता कहा है। इस पाठ से इसी तरह के और उदाहरण ढूंढिए, यानी कि निर्जीव वस्तुओं को सजीव के समान मान करके उनमें भावनात्मक संबंध प्रकट करना, ऐसा लगता है जैसे ये निर्जीव वस्तुएँ जो हैं ये जीवित हो उठी हों। तो इसी तरह के हमने उदाहरण लिखे हैं। देखिए, पहला इसी अध्याय का, संभ्रांत महिला की भांति प्रतीत होती थी। दूसरा, इनका उछलना और कूदना, खिलखिलाकर हँसते जाना, इनकी भावभंगी, यह उल्लास कहाँ गायब हो जाता है। तीसरा, पिता का विराट प्रेम पाकर भी इनका मन अतृप्त ही है, तो कौन होगा जो इनकी प्यास मिटा सकेगा। चौथा, बूढ़े हिमालय की गोद में बच्चियाँ बनकर ये कैसे खेला करती हैं। पांचवा, हिमालय को ससुर और समुद्र को उसका दामाद कहने में कुछ भी झिझक नहीं होती है। अगला देखो, पिछली कक्षा में आप विशेषण और उसके भेदों से परिचय प्राप्त कर चुके हैं। जैसा कि मैंने आपको समझाया था कि संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? विशेषण। और जिसकी विशेषता बताई जा रही है उसे कहते हैं विशेष्य। तो इसमें देखिए, नीचे दिए गए विशेषण और विशेष्य का मिलान कीजिए। जैसे संभ्रांत किसके लिए आया था? महिला के लिए, तो संभ्रांत महिला।
चंचल शब्द नदियों के लिए, यानी नदियाँ क्या है? विशेष्य है, और इसकी विशेषता क्या है? उनका चंचलपन। और महिला की विशेषता क्या है? वह संभ्रांत। और समतल के साथ क्या आएगा? आँगन। आँगन कैसा है? समतल। तो आँगन की विशेषता क्या है? समतल होना। घना जंगल, यानी जंगल कैसा है? जंगल की विशेषता क्या है? घना। मूसलाधार वर्षा, यानी वर्षा कैसी हो रही है? मूसलाधार। तो वर्षा क्या है? विशेष्य है। और मूसलाधार क्या है? इसका विशेषण। आप इसको इस तरह भी लिख सकते हैं और आपको इसके, आप इसको इसके सामने इसका प्रयोग भी देख सकते हैं। आप अपनी कॉपी में दोनों ही तरह से उतार सकते हैं। आगे देखिए, द्वंद्व समास के दोनों पद प्रधान होते हैं। इस समास में और शब्द का लोप हो जाता है, जैसे राजा रानी। द्वंद्व समास है जिसका अर्थ है राजा और रानी। आपको मैंने बताया था बच्चों, पहले अध्याय का जो भाषा की बात था उसमें मैंने द्वंद्व समास आपको अच्छे से समझाया था उदाहरणों के साथ। इसमें क्या होता है कि और हट जाता है और उसके स्थान पर योजक चिन्ह लग जाता है, जैसा कि इसमें दे रखा है, जिसका अर्थ है राजा और रानी। पाठ में कई स्थानों पर द्वंद्व समासों का प्रयोग किया गया है। इन्हें खोजकर वर्णमाला क्रम में लिखिए। वर्णमाला क्रम यानी उसके बाद जो है, जैसे छ के बाद द आता है, द के बाद भ, भ के बाद म, म के बाद स, यानी कि वर्णमाला जो है हमारी उसके अनुसार इनको क्रम से लिखना है। तो छोटी बड़ी, छोटी बड़ी का अर्थ होता है छोटी और बड़ी, और जो है वो यहाँ पर द्वंद्व समास में हट गया और उसके स्थान पर क्या लग गया? योजक चिन्ह। दुबली पतली, तो इसका अर्थ हुआ दुबली और पतली। भावभंगी, भाव और भंगी। माँ बाप, माँ और बाप। सास ससुर, सास और ससुर, यानी कि और हट गया, उसके स्थान पर योजक चिन्ह लग गया। ये है हमारा द्वंद्व समास। आगे देखिए, नदी को उल्टा लिखने से दीन होता है, जिसका अर्थ होता है गरीब। नदी को हम अगर पलट के लिख दें, वापस उल्टा करके लिखते हैं तो क्या बना? दीन, यानी कि नदी का अर्थ नदी और दीन का अर्थ गरीब, यानी कि दोनों ही सार्थक शब्द हैं। तो आप भी पांच ऐसे शब्द लिखिए जिसका, जिससे उल्टा लिखने पर सार्थक शब्द बन जाए। प्रत्येक शब्द के आगे संज्ञा का नाम भी लिखिए, जैसे नदी का दीन और इसकी संज्ञा है भाववाचक। तो देखो, हमने लिया है नरक शब्द, इसको जब हमने उल्टा किया तो नरक का उल्टा क्या बना? करण, और ये इसमें कौन सी संज्ञा है? व्यक्तिवाचक संज्ञा। दूसरा देखो कपट, कपट को हमने जब उल्टा किया तो बना टपक, और इसके अंदर है भाववाचक संज्ञा। तीसरा देखो धारा, धारा का उल्टा राधा। और राधा के अंदर कौन सी संज्ञा हुई? व्यक्तिवाचक संज्ञा। मरा, मरा का उल्टा राम, राम में भी व्यक्तिवाचक संज्ञा। सदा, सदा का उल्टा है दास, दास किसका बोध कराता है? जातिवाचक संज्ञा का बोध कराता है। आगे देखिए, समय के साथ भाषा बदलती है, शब्द बदलते हैं और उनके रूप बदलते हैं। जैसे बेतवा नदी के नाम का दूसरा रूप वेत्रवती है, यानी कि बेतवा नदी को हम वेत्रवती के नाम से भी पहचानते हैं। नीचे दिए गए शब्दों में से ढूंढकर इन नामों के अन्य रूप लिखिए, यानी कि इनको हमें मिलाना है कि किस नाम को पहले किस नाम से बुलाते थे या किस नाम को किसी और नाम से भी जाना जाता है। तो देखिए, सतलुज को हम शतद्रुम के नाम से भी जानते हैं और रोपड़ को रूपपुर, झेलम को वितस्ता, चिनाब को विपाशा, अजमेर को अजय मेरू, बनारस को वाराणसी, यानी कि हम इनको दोनों ही रूपों में पहचानते हैं।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा आठ में अंग्रेजी विषय में बुक हनी ड्यू से glimpses of the past working with the text भाग नौ।
तो बच्चों, हमने लास्ट वीडियो में चैप्टर थर्ड के क्वेश्चन एंड आंसर्स कर रहे थे। आज के वीडियो में हम उसके आगे के क्वेश्चन एंड आंसर्स करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सिक्स क्वेश्चन देखिए बच्चों, how did the East India Company subdue the Indian princes? की जो ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी भारत में, उसने भारतीय राजाओं को या तो क्या किया था, मार दिया था, या फिर उसको क्या किया था, उसने उनको अपनी सत्ता से हटा दिया था। देखते हैं कि किस तरीके से किया। The rivalries of Indian princes, जो भारतीय राजाओं के बच्चों कौन थे, प्रतिद्वंदी थे, उन्होंने क्या किया था, have the East India Company, East India जो कंपनी थी उनकी मदद की थी to subdue them easily one by one, उनको उनके शासन से हटाने में किसने मदद की थी, जो भारतीय राजाओं के क्या थे बच्चों, प्रतिद्वंदी थे। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। Quote the words used by Ram Mohan Roy to say that every religion teaches the same principles. हमको वो लाइंस लिखनी है बच्चों जो राम मोहन राय ने कही थी। क्या कहा था उन्होंने कि हर धर्म का क्या है, एक ही सार है, एक ही सिद्धांत है। देखते हैं। He said, उन्होंने क्या कहा बच्चों, उन्होंने कहा था cows are of different colours. उन्होंने अपनी वाइफ को कहा था ना, उमा को, क्या नाम था उनकी वाइफ का, उमा, उनको कहा था कि cows are of different colours, के जो गाय है, जो गाय होती है वो सब अलग अलग कलर की होती है, but the colour of the milk is the same. लेकिन जो गाय दूध देती है उनका तो कलर सबका सेम ही होता है, वाइट ही होता है। ठीक है, आगे देखिए, Different teachers have different opinions. अलग अलग टीचर्स के अलग अलग ओपिनियंस हो सकते हैं। But the essence of every religion is the same. लेकिन जितने भी धर्म हैं बच्चों, उनका सबका सार क्या है, एसेंस क्या है, एक ही होता है। Question number eight, in what ways did the British officers exploit Indian? कि कौन से ऐसे तरीके थे जिन तरीकों से ब्रिटिश ऑफिसर्स ने, अंग्रेजी अधिकारियों ने क्या किया था, भारतीयों का शोषण किया था। The British officers drew big salaries. क्या करते थे बच्चों, अंग्रेज अधिकारियों को बहुत अच्छी क्या मिलती थी, तनख्वाह मिला करती थी। And they gave Indians petty job, और भारतीयों को बिल्कुल छोटी नौकरियां दी जाती थी। They imposed heavy taxes on farmers, और उन्होंने क्या किया था बच्चों, जो किसान थे उन पर बहुत ज़्यादा कर भी लगा दिया था। इम्पोज्ड यानी थोपना या लगाना। आगे देखते हैं question number nine, name these people. हमें क्वेश्चन नंबर नाइन में कुछ अलग अलग क्वेश्चंस दिए हुए हैं, उनके आंसर्स करने हैं। देखते हैं first question, the ruler who fought pitched battles against the British and died fighting. उस शासक का नाम लिखना है बच्चों जिन्होंने किससे युद्ध किया था, अंग्रेजों से। कौन थे? Tipu Sultan of Mysore. Question number second, the person who wanted to reform the society. जो हमारे समाज में परिवर्तन लाना चाहते थे कौन थे? राम मोहन रॉय। वो हमारे समाज को क्या करना चाहते थे, जागरूक करना चाहते थे। थर्ड देखते हैं, the person who recommended the introduction of English education in India. किसने कहा था कि भारतीयों को कौन सी शिक्षा देनी चाहिए, भारतीयों को कौन सी शिक्षा देनी चाहिए, इंग्लिश, ठीक है, अंग्रेजी भाषा उनको सिखानी चाहिए। किसने सजेशन दिया था, किसका सुझाव था बच्चों? मेकाले का। क्योंकि पहले भारत में कौन सी शिक्षा पद्धति थी? यस, कौन कौन सी थी? संस्कृत और Persian. Question number fourth, two popular leaders who led the revolt. ठीक है, इसमें आप अलग-अलग नेम भी लिख सकते हैं, पेशवा नाना साहब और तात्या टोपे। नेक्स्ट देखते हैं question number ten, mention the following two examples of social practices prevailing then. उस टाइम कौन सी जो सामाजिक बुराइयां थी बच्चों वो चल रही थी? अनटचेबिलिटी थी, ठीक है, छुआछूत और चाइल्ड मैरिज यानी बाल विवाह था। आगे देखते हैं two oppressive policies of the British की ब्रिटिश लोगों की हम पे क्या थी, भारतीयों का शोषण करने वाली दो नीतियां कौन सी थी? The Indians could be sent to jail without trial in a court. मैंने आपको बताया था रेगुलेशन एक्ट जो था वो अंग्रेजों ने पारित किया था, किया था ना, उसके तहत क्या था कि भारतीयों को बिना कोर्ट में पेश किए ही कहाँ डाला जा रहा था बच्चों, जेल में भेजा जा रहा था। नेक्स्ट देखते हैं, the British prospered on company loot while Indian industries began to die. और क्या हो रहा था, जो अंग्रेज़ अधिकारी थे बच्चों, वो तो क्या हो रहे थे, बहुत ज़्यादा प्रॉस्पर हो रहे थे, बहुत ज़्यादा धन वाले हो रहे थे। क्या हो रहा था, उनके पास पैसा बढ़ता जा रहा था, लेकिन जो भारतीय उद्योग धंधे थे बच्चों बिगेन टू डाई, मतलब धीरे धीरे खत्म हो रहे थे। आगे देखते हैं two ways in which common people suffered, कि आम आदमी यानी कॉमन पीपल जो किस तरीके से वहाँ परेशान हुआ था। First, heavy taxes on farmers led them to abandon their field. जब किसानों पर अंग्रेजों ने क्या किया था बच्चों, बहुत ज़्यादा टैक्स यानी उनकी ज़मीन पर कर लगा दिया था, तो मजबूरी में उनको क्या करना पड़ा था बच्चों, अपने खेतों को छोड़ना पड़ा था। आगे देखते हैं, the British policies ruin the expert artisans and their business. और जो अंग्रेजी नीतियाँ थी बच्चों, उसकी वजह से जो विशेषज्ञ थे, किसके, हस्तशिल्पी जो थे, उनका बिजनेस क्या हो गया था बच्चों, ख़त्म हो गया था।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा छः में गणित विषय में अपनी संख्याओं की जानकारी, सन्निकट मान अप्रॉक्सीमेट वैल्यू भाग अट्ठारह, कक्षा सात में हिंदी विषय में हिमालय की बेटियाँ, भाषा की बात व कक्षा आठ में अंग्रेजी विषय में बुक हनी ड्यू से glimpses of the past working with the text भाग नौ। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा छः में गणित विषय में अपनी संख्याओं की जानकारी, सन्निकट मान अप्रॉक्सीमेट वैल्यू उदाहरण भाग उन्नीस, कक्षा सात में विज्ञान विषय में ऊष्मा, गर्म तथा ठंडा भाग एक व कक्षा आठ में अंग्रेजी विषय में बुक हनी ड्यू से Bipin Chaudhary lapse of memory.
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur three one three double zero one.